नमस्कार दोस्तों, हमारे इस बार के डॉक्टर शो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हमारे साथ हैं डॉक्टर एम डी शरीफ, वरिष्ठ फिजियो। आज हम उनसे जानेंगे एड़ियों के दर्द के बारे में, क्योंकि इस समय महिलाओं के साथ एड़ियों के दर्द की दिक्कत बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। तो आइए जानते हैं कि इसके क्या लक्षण हैं और क्या उपाय हैं।
जैसा कि आपने खबरें लहरिया के माध्यम से ये सवाल पूछा और ये बहुत ही आम समस्या है आजकल महिलाओं में। होता क्या है कि जो उंगलियां हैं और जो एड़ी है, ये लिगामेंट्स अटैच होते हैं, ठीक है, जिसमें स्वेलिंग आ जाती है, सूजन हो जाती है। तो इसके कई कारण हो सकते हैं। तो आजकल देखा जा रहा है कि महिलाओं में खान पान को लेकर बहुत ही मतलब डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा है। तो ख़ास तौर से जितनी ज़्यादा कैल्शियम की डिफिशियंसी होगी वो जॉइंट्स में प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। और सबसे ज़्यादा महिलाओं में देखा जाता है कि एड़ियों में दर्द ज़रूर होता है, एड़ियों में दर्द रहता है, अगर उसमें कोई लापरवाही करती हैं और उन्होंने वो ट्रीटमेंट नहीं लिया तो वो फिर घुटनों के दर्द में भी तब्दील हो जाता है। और धीरे धीरे क्या होता है कि गाउट की भी प्रॉब्लम एड़ियों के दर्द से फिर वो टो में, बिग टो में आने लगती है, अंगूठों में प्रॉब्लम होगी, वहाँ इन्फ्लेमेशन बढ़ेगी, गाउट, अर्थराइटिस, गठिया, ये सब बड़ी आम बीमारियाँ हैं। तो महिलाओं में देखा क्या जाता है कि काम इतना ज़्यादा रहता है तो वो घर के काम को इतना ज़्यादा अपना उन्होंने मेन टारगेट बना लिया है, अपने ऊपर ध्यान थोड़ा सा कम दे पाती हैं। ये उनकी एक दिनचर्या डिस्टर्बेंस होने का मेन कारण है। दूसरी क्या होती है समस्या, जब कैल्शियम की डिफिशियंसी होगी तो जाहिर सी बात है कि जोड़ों में सूजन होगी, दर्द होगा, चलने में उनको प्रॉब्लम होगी, वॉकिंग करने में प्रॉब्लम होगी, तमाम प्रकार की समस्याएं क्रिएट होने लगती है, तो उनको अपना खान पान सुधारना होगा। दूसरा एक और बहुत बड़ा कारण है ओवरवेट। हमारे यहाँ बहुत से मरीज आ रहे हैं जिसमें देखा जा रहा है कि उनको महिलाएं अक्सर बता रही हैं कि हमें एड़ियों की दर्द की समस्या रहती है। तो जब हमने उनका टेस्ट कराया, देखा कि स्वेलिंग भी नहीं है, कोई ऐसी प्रॉब्लम्स भी नहीं है, लेकिन एड़ियों में दर्द क्यों हो रहा है, तो उसमें ये निकल के आता है कि ओवरवेट। तो ओवरवेट में भी ध्यान देना होगा। अपने खान पान में हमने फास्ट फूड, जंक फूड को, बाहर की चीज़ों को कुछ ज़्यादा ही इस्तेमाल करने लगे, जिसमें कि ये समस्या बहुत ही ज़्यादा उत्पन्न होने लगी। पहले देखा जाता था कि लोग, महिलाएं घर में चावल बनाती थीं तो उसमें से एक माड़ है, उसको हर लैंग्वेज में एक शब्द दिया जाता है, वो निकाल लिया जाता था। तो इससे ये होता था कि जो उसका फैट है, जो स्टार्च वगैरह, वो निकल जाता था, जिससे ना तो उन्हें घुटनों की प्रॉब्लम होती थी, ना उनको एड़ियों का दर्द होता था।
कैल्शियम की कमी क्यों होती है इतनी ज़्यादा?
कैल्शियम की कमी क्यों होती है, बहुत ही इसका साफ कारण है। आजकल लोग लेट नाइट तक जागते हैं, लेट सवेरे उठते हैं, तो जो हमको सूरज की किरणें लेना थी, हमको जो विटामिन डी मिलना था, वो सब हम उससे दूर जा चुके हैं। और हमारा खान पान भी, जैसे कि मैंने बताया कि जंक फूड की तरफ बहुत ज़्यादा चले गए हैं। ये डिफिशियंसी का सबसे बड़ा मेन कारण है।
दूसरी चीज़, लोगों ने एक्सरसाइज से भी दूरी बना ली। जैसे कि मैं अक्सर बताता आ रहा हूँ कि लोगों को कम से कम 30 मिनट वॉकिंग करना बेहद ज़रूरी है। 30 मिनट जब हम वॉकिंग करते हैं तो हमारे बॉडी से ऐसे हार्मोन सिक्रेट होते हैं जो तमाम प्रकार की बीमारियों को किल करने का काम करते हैं। तमाम प्रकार की हमारे बॉडी में जो स्वेलिंग होती है उसको दूर करने का काम करते हैं। तो लोगों को चाहिए कि थोड़ा सा टहलें, घूमें, 30-40 मिनट एक्सरसाइज करें, यही उनके लिए एक सबसे बेहतर उपाय होगा। कुछ महिलाएं ऐसी हैं जो शहर में बार बार नहीं आ सकती, तो उनको हम कुछ घर के उपाय बता देते हैं, किस तरीके से नमक पानी की सेकाई करें, किस तरीके से आप अपने जोड़ों को दर्द को दूर कर सकते हैं। तो उनको हम हॉट फर्मेंटेशन के काफ़ी तरीके बता देते हैं जिससे उनको लाभ मिलता है।
इसके लक्षण कैसे पता चलते हैं?
लक्षण इसके बहुत ही ज़्यादा आम हैं। जब इसके लोगों को स्वेलिंग होती है, जैसे मैंने बताया कि एड़ी और जो उंगलियों के जो लिगामेंट्स ज्वाइंट होते हैं उसमें सूजन आ जाती है। जाहिर सी बात है कि जब सूजन आएगी तो लोग लिम्पिंग करने लगते हैं, लंगड़ा कर चलने लगते हैं। जो उनकी डिफ़िकल्टी ऑफ वॉकिंग, उनकी जो वॉक की प्रक्रिया है वो चेंज हो जाती है, चलने में उन्हें बहुत तकलीफ होती है। फिर तुरंत हम टेस्ट करा लेते हैं आरए फैक्टर वगैरह, तो उसमें पॉजिटिव रिजल्ट आ जाता है, तो उसका वैसे इलाज करते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती तो उसको हम फिजियोथेरेपी के माध्यम से ठीक कर देते हैं, बहुत कोई बड़ी समस्या नहीं है। उन्हें जैसे दर्द की प्रक्रिया शुरू हो उनको तुरंत किसी अच्छे आर्थोपेडिक से, फिजियोथेरेपिस्ट से ज़रूर संपर्क करना चाहिए और इसका निदान बहुत ही जल्दी हो जाता है।
घरेलू क्या उपाय है?
घरेलू मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप नमक पानी की सिकाई करें। तमाम प्रकार के आजकल एक वैक्स थेरेपी आ गई है, वैक्स मोम होती मार्केट में, मोम मिल जाती, बड़े बहुत ही आसानी से मिल जाती। उसको एक हम बर्तन में रखते हैं, नीचे उसमें एक बॉयल में हम वाटर रखते हैं, वाटर के ऊपर फिर एक बर्तन होता है और उस मोम को हम उसमें डालते हैं, उसकी स्टीम के द्वारा वो पक जाती है। फिर उसको हम एक ब्रश की सहायता से जॉइंट्स में लगाते हैं, जिससे बहुत ही जल्दी इन्फ्लामेशन और सूजन चली जाती है एड़ियों की, और बहुत जल्दी आराम मिल जाता है मरीजों को।
ये मोम कहाँ मिलेगी, मुझे भी जरूरत पड़ रही है इसकी।
ये बहुत शहर में बहुत आम चीज़ है, मिल जाती है सब जगह।
हाँ। तो ये था आज के हमारे डॉक्टर शो का मुद्दा। अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। लेकिन जिस तरह से डॉक्टर साहब ने बताया कि लक्षण क्या है, उपाय क्या है, और जैसे कि वजन बढ़ने से एड़ियों में दर्द होता है, खान पान से एड़ियों में दर्द होता है, तो इस हमारे डॉक्टर शो को ज़रूर देखें और अपने सेहत पर लोग ध्यान दें। नमस्कार।
Khabar Lahariya, आपकी खबर, आपकी भाषा।